नमस्कार दोस्तों, जय जवान जय किसान। अभी भेड़ बकरी दो दोस्तों दो बज के दस मिनट हो गई और अभी पानी पी के बहुत शांत हो गई है। धूप है ऑलरेडी ज़्यादा। और हमारे इधर दोस्तों तीन दिन पहले अच्छे तरह से बारिश हो गई हम्म, सभी जगह पर। तो अभी बहुत शांत हो गई दोस्तों। पहले दो अढ़ाई घंटा बहुत तकलीफ़ दी थी कौन सी भी बकरी भेड़, क्योंकि उनका जो पेट खाली रहता है उसका रिक्वायरमेंट उनको पूरा होने के लिए चाहिए रहता है। ऐसा है दोस्तों, देखो अभी भेड़ बकरी में बहुत झाड़ा पाला खिलाया है और झाड़ा पाला खिला के ये बाजू में हमारा ये वो बाजू में थोड़ा पानी नाला है बहुत बड़ा, उसमें पानी स्टोरेज है बहुत, और पानी पी है और पानी पी के बहुत शांत हुई। कई बकरी देखो उधर बैठी है, बैठी है आराम से छाव में, धूप की छाव में बैठती है। पंद्रह मिनट बीस मिनट आधा घंटा एक घंटा कभी कभी बैठती है, उनको बैठना चाहिए। बहुत रख रख धूप रहेगा दोपहर का, तो कोई प्रेगनेंट बकरी रहेगी, भेड़ रहेगा तो क्या होता है दोस्तों, ज़्यादा तो बच्चा बीच में गिरने की चांसेस रहते हैं, इसलिए ज़्यादा तपना भी नहीं चाहिए। हाँ, ये बातें बस ध्यान पर रखो, क्योंकि बच्चा गिरने की ऐसी मुसीबत ज़्यादा गर्मी के कारण होती है। और किसी बकरी ने मारा रहेगा तो उसको पेट में मारा रहेगा तो होता है। और कुछ पेस्टिसाइड्स समझ लो उसने गन्ने के बाजू, गन्ने के अभी देखो वो बाजू में गन्ना है, गन्ने के बाजू में सर समझ लो चढ़ गई, उधर अभी कोई छिड़काव स्प्रे करके गया, कोई आदमी स्प्रे करके गया तो बस, और उधर अपन गए समझ लो दो महीने के अंदर भी गए तो दो महीने के अंदर भी इफेक्ट करता है वो। शुरू में आप बोलेंगे नहीं सात आठ दिन में होता है, सात आठ दिन नहीं दो महीना पूरा इफेक्ट करती है, डिसेंट्री होता है या बच्चा गिरता है, इतना वो केमिकल है, जहरी जहरी है ना दोस्तों, इसीलिए थोड़ा संभालिए। और भेड़ बकरी संभालना, खेती करना से भी बहुत आसान है। हाँ, बहुत आसान है, कोई नहीं, सिर्फ खड़ा रहने के हर हुर है करना है, ऐसे इधर उधर से उनको थोड़ा अच्छी अच्छी तरह से आदत लगाना है, बस ऐसे चलते रहना है, अच्छे जगह पर चराते रहना, उनका अच्छा गुजारा हो जाए ऐसा देखना है। और क्या, फिर दूसरी की हमारी दूसरी की नौकरी करने से अच्छा अपन अपना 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 कुछ बनाना है, ये दोस्तों ध्यान में रखिए। तो ये जानकारी देखो कैसी लगी, ज़्यादा से शेयर करें। राम कृष्ण मिलेंगे, राम कृष्ण।